Hello students, welcome to my YouTube channel Lokendra Academy Mathematics. और कैसे हैं आप? देखिए, आज के इस वीडियो में लेक्चर नाइन क्लास ट्वेल्व से रिलेटेड है, problems based on trigonometric limits when x tends to a and a is not equal to zero. कहने का मेरा मतलब है कि इससे पहले जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स जो निकाली हैं वहाँ पर x tends to zero के लिए फाइंड की थी। किसके लिए जीरो? जीरो के लिए, x tends to zero के लिए फाइंड की थी वो सारी लिमिट। ठीक है, मतलब limit x tends to zero sine x upon में x is equal one, ये जो फाइंड किया था वहाँ पर लिमिट ये जो वन जो फाइंड की थी जब आपका x tends to zero दे रखा था। अभी तक हमने ये कर, ये काम किया है। लेकिन जब आपका x tends to zero ना होकर के a हो, a means non zero, कोई भी नॉन जीरो क्वांटिटी दे रखी हो, x जो है वो नॉन जीरो क्वांटिटी की तरफ टेंड्स कर रहा है, तब हम ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स को कैसे फाइंड करते हैं। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, केवल एक बात याद रखना है, और वो क्या है, देखिए इसके लिए केवल आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना है। जब हमने लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट बताई थी तो ये मैंने बताया था कि लेफ्ट हैंड कब कोई भी लिमिट कब एग्जिस्ट करती है, जब उसका left hand limit is equal right hand limit is equal finite value, ठीक है, तभी हम उसको ये कह सकते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट करती है। मीन्स ये मीन्स है आपका, मेरा मतलब कहने का कि limit x tends to a f of x exist करती है if and only if, if and only if बोल देते हैं हम इसको, I double F, if and only if limit x tends to a minus f of x is equal limit x tends to a plus f of x. ठीक, कहने का मतलब है कि ये जो लिमिट है वो एग्जिस्ट करती है। अगर ये लिमिट एग्जिस्ट करती है तो लेफ्ट हैंड लिमिट, ये क्या आपका लेफ्ट हैंड लिमिट और ये हमारा क्या है राइट हैंड लिमिट। लिमिट अगर एग्जिस्ट करती है तो left hand limit right hand limit के इक्वल होगी, और इसका कन्वर्स, अगर left hand limit right hand limit equal है तो लिमिट एग्जिस्ट करती है। इफ एंड ओनली इफ, इस साइन का मीनिंग ये है। ठीक है, तो इससे हमें केवल ये करना है कि ये जो फंक्शन दे रखे हैं, सारे के सारे जो फंक्शन दे रखे हैं वो ये दे रखे हैं, ना लेफ्ट हैंड लिमिट में दे रखे हैं ना राइट हैंड में दे रखे हैं, इनमें नहीं कहीं भी दे रखे, इन दोनों में कहीं नहीं दे रखे, केवल फंक्शन इस फॉर्म में दे रखा है, सारे फंक्शन, सारी लिमिट। कहीं देखो a tends to pi by two, तो यहाँ माइनस का साइन है क्या, या ये प्लस का साइन है क्या, यहाँ पर कहीं नहीं है। ठीक है, माइनस साइन प्लस साइन कहीं है क्या, तो ये लिमिट इस फॉर्म में दे रखी है। ठीक है, तो हमें यहाँ केवल ये कॉन्सेप्ट लगाना है कि लिमिट ये एग्जिस्ट करती है, कब करती है, जब ये दोनों लिमिट्स इक्वल होती हैं और दोनों लिमिट्स इसके इक्वल होती हैं, बस ये कॉन्सेप्ट लगाना है। तो हमें क्या करना है कि यहाँ पर limit x tends to a f of x जो है वो या तो इसके इक्वल रख देना है लेफ्ट हैंड लिमिट के, या इसको राइट हैंड लिमिट के इक्वल रख देना है, बस ये कॉन्सेप्ट करना है। और फिर उसके बाद लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट हम कैसे फाइंड करते थे वो हमने पहले वीडियो में बता दिया है। ठीक है, वो क्या कॉन्सेप्ट है, उसमें क्या क्या रिप्लेस करते हैं वो आपको याद आ रहा होगा, बस वो काम करना है। तो हमें केवल और केवल ये कहानी मैंने इतना बताया, इसको मैं शॉर्ट में क्या लिख सकता हूँ, इस सारी बातों को, इन सब बातों को मैं शॉर्ट में ऐसे लिख सकता हूँ कि हमें केवल ये पुट करना है कि limit x tends to a f of x is equal limit x tends to a plus f of x, बस ये पुट करना है और कोई काम ही नहीं करना है। इस जो भी लिमिट दे रखी है या वो ये दे रखी है, कौन सी, ये वाली लिमिट दे रखी है, और हमको ये आपका प्लस करके करना है या ये माइनस करके, मतलब ये क्या, ये कौन सी आपका राइट हैंड लिमिट है, और इसी को अगर हम इधर इक्वल रख देंगे limit x tends to a minus f of x, ठीक है, तो ये कौन सा हो जाएगा, लेफ्ट हैंड लिमिट हो जाएगी। तो इस लिमिट को या तो इसके इक्वल रख दो या इसके इक्वल रख दो, और फिर उसके बाद में हम इसको कैसे फाइंड करते थे या इसको कैसे फाइंड करते थे वो हम बता चुके हैं। बस ये शॉर्टकट तरीका ही है और कुछ नहीं करना। तो कहने का मतलब है अभी तक जो हमने लिमिट सीखी वो क्या सीखी थी कि limit x tends to zero हो रहा था वहां पर। ट्रिग्नोमेट्रिक जितनी भी लिमिट्स हमने अभी तक सीखी वो x tends to zero पर सीखी थी, जीरो पर हमने उनको इवेल्युएट करना सीखा, ठीक, x tends to zero पर फाइंड करना सीखा, इवेल्युएट करना सीखा। लेकिन जब x tends to zero ना होकर के x tends to कोई नॉन जीरो हो तो हम लिमिट को कैसे फाइंड करते हैं, तो पहले हम इस लिमिट को या तो इसके इक्वल रखते हैं या इस लिमिट को इसके इक्वल रखते हैं। उसके बाद फिर जैसे लेफ्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट निकालते थे वो सिस्टम है। तो इस वीडियो में मैं केवल इसी टॉपिक पर चर्चा करूंगा, ठीक है, कि नॉन जीरो के लिए हम कैसे फाइंड करते हैं लिमिट को, Trigonometric लिमिट। देखिए जरा, तो मैंने ये कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, हम उनको देखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं बीच-बीच में उसको, वो आपके लिए छोड़ देते हैं हम उस काम को। सबसे पहले तो उसी काम को करना है। क्या, जैसे मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ फर्स्ट, मैं फर्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन फर्स्ट का सॉल्यूशन कि limit x tends to pi by two one plus cos two x, one plus cos two x और आपका ये one plus cos two x ये और आपका पाई माइनस टू एक्स, इधर ध्यान दें जरा सभी लोग, ठीक है, और इसका ये स्क्वायर। तो मैं क्या कहना चाह रहा था कि सबसे पहले तो हमें क्या काम करना है, सबसे पहले हमें क्या काम करना है कि जो हमने सबसे पहले लिमिट के जो इतने भी टाइप्स बताए थे, एल्जेब्रिक से ही स्टार्ट कर रहा हूं मैं, सबसे पहले आपको डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करके देखना है। वो मैं बीच-बीच में नहीं करता कभी-कभी, लेकिन ये मैं कई बार बोल चुका हूं इस बात को, ये आप करेंगे इसको, ठीक है। हम डायरेक्ट इसको इस x tends to pi by two को पहले डायरेक्ट इसमें रख करके चेक कर लो, अगर फाइनाइट वैल्यू आ रही तो वही आंसर है, फिर ये कुछ नहीं करना। चेक करिए जरा, तो देखिए वन प्लस कॉस और two into pi by two upon में pi minus two into pi by two, two से टू कैंसिल हुआ और ये टू से टू कैंसिल हुआ, मतलब one plus cos pi upon में पाई माइनस पाई, मतलब आपका वन माइनस वन अपॉन में पाई माइनस पाई, वन से वन कैंसिल, पाई से pi cancel, means zero upon में जीरो फॉर्म बन गया।
ये काम आपको करके देखना है, ठीक है ना, हर क्वेश्चन में करके देखना है। सबसे पहले डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करना है उसमें, और इसको करने से अगर डायरेक्ट फाइनाइट आ रही वैल्यू तो फिर तो वही आंसर है, लेकिन ऐसा कम चांसेस रहते हैं। अक्सर ज़ीरो अपॉन ज़ीरो आपका कौन सा फॉर्म, फॉर्म जो कौन सा बनता है, ज़ीरो अपॉन में ज़ीरो, या फॉर्म आपका इन्फिनिट अपॉन में इन्फिनिट, इस टाइप के फॉर्म बनते हैं, ठीक है। तो फिर हम वहाँ पर इसको कुछ अलग तरीके से करते हैं, वो तरीका हमने कई बार बता चुके हैं उसको, ठीक है। चलिए, तो ये आप चेक करेंगे हर बार इसको। अब देखिए इसका मतलब है क्या है, ये zero point zero means indeterminate form बन रहा है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन रहा है, तो हम फिर इसको निकालेंगे। तो अभी मैंने क्या बताया, सबसे पहले इस बात को भी ध्यान रखना है, क्या करना है मुझे कि लिमिट, इस फॉर्मूले को याद रखें, limit x tends to a f of x को limit x tends to a plus f of x right hand side में कन्वर्ट कर दो या लेफ्ट हैंड साइड में कन्वर्ट कर दो। जो लिमिट दे रखी है उसको पहले ऐसे लिखिए, ठीक है, वो पूरी कहानी समझा दी अभी मैंने। तो इसको मैं बस इसको, ये क्या है, ये, ये जो दे रखा है क्वेश्चन वो ये दे रखा है आपका, ऐसे मानिए आप, ये पोर्शन दे रखा है, ये दे रखा है, और इसको मुझे फिर जैसे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, जैसे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ऐसे ही मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, देखिए जरा, क्लियर आ गया। जैसे हम इसको लिख सकते हैं तो ऐसे इसको कैसे लिख सकते हैं प्लस में, बस ये काम करना है और कुछ नहीं करना। Limit, limit x tends to pi by two plus, ये काम करना है यहाँ पर, ये राइट हैंड में कन्वर्ट कर देना है लिमिट को, one plus cos two x upon pi minus two x का स्क्वायर, ये काम करना है, ठीक। अब इसके बाद वही रास्ता आपको चूज करना है, कौन सा, जो हम राइट हैंड लिमिट को कैसे निकालते थे वो रास्ता बस, और इसके बाद उस रास्ते पर चलना है। क्या करते थे हम, याद आ रहा होगा कि इस पूरे की जगह पर जो x tends to pi by two plus, ठीक है, इसको हम h tends to zero replace करेंगे, और जहाँ जहाँ x है, जहाँ जहाँ x है, x की जगह पर मैं पाई बाई टू और प्लस h रख दूंगा। बस ये दो काम करने हैं इसमें, आंसर आ ही जाएगा, ठीक है। तो देखिए जरा, तो यहाँ पर देखो लिमिट कौन सी थी ये? Non zero, x tends to pi by two क्या है आपका, ठीक है, इसके लिए हम बात कर रहे हैं x tends to a, a कुछ भी हो सकता है, ए तो एक arbitrary constant, a is equal pi हो सकता है, a is equal pi by two हो सकता है, a is equal pi by three हो सकता है, पाई बाई सिक्स हो सकता है, कोई भी वैल्यू हो सकती है। इसके लिए हम लिमिट निकालना सीख रहे हैं। तो ये एक ही वैल्यू एक तरह से पाई अपॉन में टू, क्लियर। इसके लिए लिमिट निकालना सीख रहे हैं और वो क्या काम करते हैं इसके लिए, इस लिमिट को राइट हैंड लिमिट के इक्वल रख देते हैं, बस पहले ये काम करते हैं, उसके बाद में फिर हम उसको इवेल्युएट करने का तरीका है ही वो। देखिए अब जरा लिमिट मैं इधर से लिख रहा हूँ, limit h tends to zero, इसकी जगह पर ये रखना है, उसके बाद वन प्लस कॉस और ये टू, और इस एक्स की जगह पर ये रखना है pi by two plus h, pi by two plus h, ये करना है आपको, ठीक है ना, ये अलग है ये यहाँ से, ठीक है। अपॉन में वही काम यहाँ पाई माइनस और ये two into pi by two, sorry, इस एक्स की जगह पर क्या रखना है हमें, पाई बाई टू और प्लस एच, और इस पूरे का ये स्क्वायर चल रहा है, चेक कर लीजिए आप, ठीक है। क्या करा मैंने, x tends to pi by two plus की जगह पर h tends to zero replace कर दिया, और जहां जहां ये x था इसमें फंक्शन में, इस पूरे फंक्शन में जहां जहां x था उसकी जगह पर ये रख दिया, pi by two plus h, pi by two plus h. अब इसको आप सॉल्व कर दो आगे, limit h tends to zero one plus, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका कॉस क्या हो जाएगा, ये ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो पाई और प्लस का टू एच ऐसा हो जाएगा अपॉन यहाँ पाई और माइनस अंदर करिए मल्टीप्लाई तो ये टू से टू अंदर कैंसिल हो जाएगा तो पाई और माइनस का ये टू एच और ये स्क्वायर। देखो ये टू से टू और ये टू का अंदर मल्टीप्लाई माइनस माइनस, तो देखो इस पाई से ये पाई कैंसिल हो गया, ठीक। Limit h tends to zero one plus pi plus two h, cos pi, pi means one eighty plus two h, किस क्वाड्रेंट में जा रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में जा रहा है। थर्ड में कॉस क्या होता है, नेगेटिव, और कॉस का कॉस ही रहेगा, ठीक है। तो ये minus cos और ये आपका टू एच हो जाएगा अपॉन माइनस हो जाएगा, कॉस का कॉस रहता है, ठीक है ना, वन एट्टी केस में, और यहाँ माइनस टू एच का ये आपका स्क्वायर हो गया, ठीक है। अच्छा आगे अब देखिए, अब इसको आप ओपन करिए, ये कॉस का फॉर्मूला लगा दो साइन के फॉर्म में, क्योंकि साइन में हमें निकालना है, और ये वन कैंसिल हो जाएगा, तो ये टू एच का हाफ वाला फॉर्मूला, तो limit एक limit h tends to zero और one minus one plus two sine square और एच, टू एच का एच हो जाएगा अपॉन में ये फोर एच और स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। वन से ये वन कैंसिल हुआ और देखो इस टू से ये टू बार कैंसिल हुआ, वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, कांस्टेंट को बाहर निकालो, जो लिमिट के रूल्स हैं उसके according h tends to zero, और ये क्या हो गया आपका साइन एच अपॉन में एच का स्क्वायर, ये लिख सकता हूँ। देखिए अब जरा हो गया ना स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट, यहाँ एंगल में एच, नीचे भी एच, इस पूरे की value h tends to zero. कहने का मतलब है कि ये इस राइट हैंड लिमिट या लेफ्ट हैंड लिमिट से, और फिर हम जब निकालते हैं तो वो पहले जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं किस पर, x tends to zero वाले फॉर्म पर जो कन्वर्ट करने का सिस्टम, कहने का मतलब है ये जो है ना x tends to a non zero जो है वो आपका x tends to zero, zero में कन्वर्ट हो जाता है इस राइट हैंड सिस्टम से। ये एच टेंड्स टू अब यहाँ क्या हो गया, जीरो ही तो हो गया, यहाँ नॉन जीरो कहाँ है, ठीक है। तो पहले हम इसको x, x tends to a non zero है, इसको हम लेफ्ट राइट हैंड लिमिट में इस, इस वैल्यू को यहाँ रखते हैं और फिर राइट हैंड लिमिट निकालते हैं। और राइट हैंड लिमिट निकालने के लिए हम यहाँ रिप्लेस इसको जो आपका जो वैल्यू जो नॉन जीरो थी उसको हम रिप्लेस करके एच टेंड्स टू जीरो कर देते हैं, और जीरो पर ही ये हम लिमिट निकालना सीख चुके हैं, ये पहले हमने वीडियो में बताया। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका वन हो जाएगा, आपका ये, ये हो जाएगा आपका वन बाई टू और वन का स्क्वायर मीन्स आपका one by two final answer, ठीक, वन बाई टू आ गया। तो ऐसे ही क्वेश्चंस करने हैं आगे। और ये पहले क्वेश्चन में मैंने थोड़ा ये पूरा थ्योरी और इस टाइप से समझा दिया, अब नहीं समझाऊंगा, अब आप खुद इसको करेंगे, देखें जरा। अब आगे देखिए अब कैसे करना है, जैसे मान लो कोई सा भी क्वेश्चन ले लो, जैसे ये ले लो, ये आपका हो गया फर्स्ट हो गया, एक क्वेश्चन हो चुका है। सेकंड वाला देखें जरा, सेकंड वाला क्या है, limit x tends to pi by two one minus sine x upon में pi by two minus x का स्क्वायर। ठीक, ये है क्वेश्चन। क्या है यहाँ पर, x tends to फिर से वही नॉन जीरो, यहाँ भी पाई बाई टू ही दे रखा है, मीन्स नॉन जीरो है, तो हम उसी को मैं कन्वर्ट, पहले इसको जीरो, पहले डायरेक्ट वैल्यू रख के देखो जरा, वन और sine pi by two, sine pi by two क्या होता है one, one minus one zero. Form कौन सा बनना है ये बार बार आप ही चेक कर लेना इसको, क्या जीरो अपॉन में नीचे pi by two minus pi by two, ये भी जीरो बन गया। ठीक है, तो डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन पर जीरो पॉइंट जीरो बनना है, मीन्स इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनना है, तो नहीं हो रहा काम। तो हम इसको फिर उसी तरीके से करेंगे कि x tends to pi by two और प्लस में कन्वर्ट करो और इसको वन माइनस और ये साइन एक्स अपॉन में pi by two minus x का ये स्क्वायर हो गया। ठीक, अब इसे हम रिप्लेस फिर से कैसे करेंगे, अब बार बार नहीं बताना, ये एच टेंड्स टू जीरो लिख दूंगा इसकी जगह पर, वन माइनस साइन और ये आपका पाई बाई टू और आपका प्लस का एच लिख दिया जाएगा अपॉन में यहाँ पाई बाई टू माइनस और ये पाई बाई टू और प्लस का एच का स्क्वायर और इस टोटल का ये ऐसे होल स्क्वायर, ये आ गया। ठीक है, आगे अब क्या करना है, limit h tends to zero, देखिए ये pi by two plus h, sine pi by two plus h second quadrant में जा रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में, अ, साइन पॉजिटिव होता है और पाई बाई टू का केस है नाइन्टी का, तो साइन का कॉस हो जाएगा। ठीक है, तो वन माइनस और ये कॉस और एच हो जाएगा अपॉन में, और यहाँ ज़रा चेक करें, देखो ये साइन चेंज हो जाएंगे तो आपका ये pi by two minus pi by two minus h और इसका पूरा का होल स्क्वायर, तो पाई बाई टू से पाई बाई टू कैंसिल हो गया। Limit h tends to zero अब देखिए ये वन केस फिर आ गया, one minus one plus two sine और स्क्वायर और आपका एच वाई टू ऐसा लिख दूंगा मैं अपॉन में, और माइनस का ये एच, ये आ गया। चेक करें, ठीक है। तो वन से ये वन कैंसिल हो गया, ब्रैकेट लगाते चलिए, ठीक है, ये ब्रैकेट लगा देना यहाँ पर, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा आपका, limit h tends to zero, और देखो यहाँ ये क्या हो जाएगा, टू बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है, और ये sine square h by two upon में एच और ये स्क्वायर हो गया। चेक करें, ठीक है। अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, two limit h tends to zero और ये sine square h by two upon में ये एच और ये टू का मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड, इसको ऐसे लिखा जा सकता है। और इसको क्या कर सकते हैं हम, इधर देखें ज़रा, टू और limit h tends to zero sine square h by two upon में फोर और एच बाई टू का ये स्क्वायर, चेक कर लो। ये टू को ये मैंने बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल के भी फिर मैं इसको बाहर निकाल दूंगा, यहाँ से भी इसको मैंने यहाँ लिख दिया एक तरह से फोर, ये कैंसिल हो गया। तो one by two limit h tends to zero, ये sine h by two upon में एच बाई टू का टोटल होल स्क्वायर एक साथ लिख दिया जाएगा। और उसके बाद ये पूरी वैल्यू किसके इक्वल होती है, ये आपका h by two h by two बन गया, और एच टेंड्स टू जीरो मीन्स आपका वही पहला जो वीडियो है उसी में जो अननोन, जो आपका जो न्यूमेरिकल जो आपका नॉन जीरो क्या, क्या कहना चाहिए, नॉन जीरो जो लिमिट है, जो नॉन जीरो लिमिट है उसको हम जीरो लिमिट में कन्वर्ट करके और आंसर को निकाल रहे हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में। जीरो में कन्वर्ट करना है और स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहे हैं, आंसर आ रहा है। तो आपका ये one by two into one का square is equal one by two, final answer ये हो गया एक तरह से। चेक करें, ऐसे निकालना है, ठीक है ना क्वेश्चन ये। चलिए आगे वाला क्वेश्चन देखिए जरा, ये सब क्वेश्चंस ऐसे ही हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखें जरा, थर्ड वाला, थर्ड कैसे होगा? क्वेश्चन थर्ड का solution, limit x tends to a sine x minus sine a upon में एक्स माइनस ए। पहले वैल्यू डायरेक्ट रख के देखिए आप इसमें, देखो sine A, sine A cancel होके जीरो अपॉन में जीरो, और ए माइनस ए यहाँ भी कैंसिल होके क्या हो जाएगा आपका sine A minus sine A upon में ए माइनस ए, इससे ही कैंसिल हुआ, इससे कैंसिल हुआ, मीन्स फॉर्म कौन सा बना, इनडिटर्मिनेट फॉर्म, जीरो अपॉन में जीरो। डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करके चेक करना पहले इसको, ठीक है। आगे अब देखो इसको limit x tends to a plus में कन्वर्ट करना है और sine x minus sine a upon x minus a. अब इसको रिप्लेस कर दो, वही काम, limit h tends to zero, ये नॉन जीरो को अब यही तो काम होता है यहाँ पर, जीरो में कन्वर्ट कर देंगे और ये साइन ये हो जाएगा आपका a plus h minus sine a upon a plus h. इस एक्स की जगह पे जहाँ जहाँ एक्स है, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ रखना है, यहाँ रखना है, यहाँ रखना है, ए प्लस एच और माइनस का ये ए, इस ए से ए कैंसिल हो गया, ए से ए कैंसिल हो गया, ठीक है, ए से ए कैंसिल हो गया। अब देखिए जरा, अब आगे क्या करना है, ये sine A plus sine A plus B वाला फॉर्मूला है ना, उसको ओपन करिए, इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा। Limit h tends to zero sine A plus B, sine A plus B होता है आपका sine A cos h plus sine A cos B plus cos A और साइन बी, ठीक है।
और आपका माइनस का साइन ए, ये है खत्म, ये आपका आ जाएगा। Limit h tends to zero sine A cos B plus cos A sine B, ये फार्मूला लगा दिया और कुछ नहीं किया मैंने यहाँ। ये कैंसिल हो गया, कैंसिल हो से ये आ गया, एच आ गया। अब जरा देखें यहाँ पर कुछ कॉल कॉमन आ रहा है क्या, देखो एक तो इस टर्म में से और इस टर्म में से कुछ कॉमन आ रहा है, क्या आ रहा है, sine A, sine A common लो तो आपका कॉस एच माइनस वन, ठीक है, और कॉस ए और साइन एच और इस टोटल के अपॉन में एच, ये चल ही रहा है। इन दोनों में से साइन ए साइन ए इसमें से और इस टर्म में से साइन ए कॉमन आया तो कॉस एच माइनस वन बचा और इस ये यहाँ दे ही रखा है। अब इस एच को दोनों के नीचे अलग अलग बांट दीजिए तो limit h tends to zero, देखिए मैं इसमें कॉस ए और साइन एच अपॉन में एच ये लिख सकता हूँ इसको, और प्लस लिमिट यहाँ पर भी ऐसा करो, हाँ चलो लिख दो इसको, और ये एच टेंड्स टू ज़ीरो और ये साइन ए और आपका ये cos h minus one upon में ये एच, ऐसा हो गया। देखिए इस एच को इसके नीचे और इसके नीचे बांट दिया, ठीक। अब देखो ये, ये क्या है आपका, ये कॉस ए क्या है, कॉस ए क्या है, कांस्टेंट क्वांटिटी है। क्यों, क्यों वेरिएबल यहाँ पर क्या है, वेरिएबल एच है इस समय पर, वेरिएबल क्या है यहाँ पर, एच, दिस इज वेरिएबल. मैंने कई बार बताया कि जिसके टेंड्स टू लिमिट होती है, एच टेंड्स टू जीरो तो एच वेरिएबल है, और इस कॉस ए में कहीं भी एच है क्या, नहीं है ना, तो ये कांस्टेंट हो गया, ठीक है। तो हम इसको इधर से करते हैं, देखिए तो यहाँ देखिए यहाँ क्या हो रहा है, ये बाहर आ जाएगा कॉस ए, कॉस ए बाहर आ गया और लिमिट और एच टेंड्स टू जीरो और साइन एच अपॉन में एच, देखिए जरा ये तो एक स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब आया यहाँ ये वाला मामला, यहाँ प्लस का ये साइन ए यहाँ भी बाहर आ गया, ये साइन ए, ये साइन ए यहाँ भी कांस्टेंट है, और ये क्या बचा फिर इधर लिख देता हूँ मैं प्लस करके ये, और ये आपका साइन ए यहाँ पर भी बाहर आ गया साइन ए, और आपका लिमिट ये limit h tends to zero और आपका ये cos high cos h minus one upon में ये एच हो गया। चेक करें जरा, ठीक है, क्लियर हो रहा होगा। अच्छा अब देखो इसकी वैल्यू तो वन हो गई यहाँ पर, क्लियर हो गया, ये तो वन हो जाएगा। लेकिन अब इसको और कुछ हमें चेंज करना है यहाँ पर। यहाँ मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ मैं ऐसा कर सकता हूँ कि माइनस अगर मैं इसमें से कॉमन निकाल दूँ तो साइन, देखिए जरा पहले तो इसको वैल्यू को इसको निकाल दो यहाँ से, ये कॉस ए और इन टू वन, ये तो ये काम खत्म हो गया, ये तो वन हो गया, और माइनस ये पूरा कॉस ए और ये इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ठीक है, इसकी वैल्यू वन होती है भाई, साइन एच अपॉन में एच ये और एच टेंस टू ये one, cos A into one हो गया, माइनस इसमें से माइनस कॉमन निकालना तो ये क्या हो जाएगा साइन ए और limit h tends to zero, formula बनाने के लिए माइनस कॉमन निकाल रहा हूँ, वन माइनस और ये कॉस एच अपॉन में एच, ऐसा ऐसा लिखा जा सकता है इसको। अब इसको वन को कैंसिल करने के लिए उसको फॉर्मूले को लगा दो, sine A limit h tends to zero, one minus one और प्लस और two sine square h by two और अपॉन में एच, ठीक है। हम्म, यहाँ पर ये कॉस जीरो, अच्छा अच्छा हाँ तो ये सही है, ये आ गया आपका। और इसको अब मैं आगे करता हूँ, देखो ये वन से ये वन कैंसिल हो गया, ठीक है, और इसको मैं यहाँ से मिटाई देता हूँ, आगे इसको देखिए जरा, और ये क्या हो जाएगा, देखिए जरा, कॉस ए बचा, ये तो कॉस ए हो गया, ये तो कॉस ए हो गया, और ये माइनस का ये आपका साइन ए हो गया, और साइन ए में मैंने माइनस कॉमन लेकर के और ये कुछ नहीं किया, वन माइनस ये कर दिया, और इसकी जगह पर minus one minus two sine square h by two होता है ये, ठीक है, sine square h by two upon में एच, यही तो चल रहा है। देखिए अब मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, लिमिट और ये एच और टेंस टू ज़ीरो ये चल ही रहा है आपका एच टेंस टू ज़ीरो और आपका देखो ये टू और बाहर आ जाएगा, ये टू बाहर आ गया यहाँ से, ये टू जो है और बाहर आ जाएगा, ठीक है ना, टू जो है कांस्टेंट निकाल दिया, और ये आपका साइन और ये स्क्वायर और ये एच वाई टू और अपॉन में देखिए यहाँ पर मैं एच वाई टू बना दूंगा तो देखो ये टू इंटू और एच वाई टू ऐसे हो जाएगा ये, तो देखो ये टू और बाहर आएगा यहाँ से, ये टू यहाँ से देखो मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है, तो ये टू से ये टू यो कैंसिल हो गया, और आपका ये कॉस ए माइनस और ये साइन और ये ए और लिमिट और ये h tends to zero, clear हो गया। ये टू से टू, ये टू बना था, ये टू ऊपर पहले था, इसको कैंसिल ये कर दिया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखें जरा यहाँ पर, अब यहाँ मैं क्या कर सकता हूँ, sine h by two upon में एच बाई टू ये लिखा जा सकता है इसको, और into sine, sine h by two, ऐसा इसको ऐसे लिख सकते हैं हम, चेक कर लें, ठीक है। अच्छा, अब ये कॉस ए माइनस ये साइन ए और ये आपका, अब इस लिमिट को इसके साथ और इसके साथ दो, ये दो फंक्शन हो गए, एक ये फंक्शन हो गया भाई, sine square h by two को sine h by two sine h by two into करके लिख दिया, तो एक फंक्शन ये हो गया, एक फंक्शन ये हो गया, दोनों के साथ लिमिट को अलग अलग लगाइए, क्या हो जाएगा, तो limit, limit h tends to zero और ये sine h by two upon में एच बाई टू ये हो गया, और into limit h tends to zero और साइन और ये एच वाई और टू, ठीक। अब देखें जरा, तो ये cos A minus sine A, अब देखो ये जो पूरी वैल्यू है ये हो गई आपकी वन, और इनटू अब यहां मैं इसमें वैल्यू रख दूंगा, तो यहां वैल्यू रखूंगा तो क्या हो जाएगा आपका जीरो अपॉन में टू, एच बराबर जीरो रख दूंगा यहां पर, तो जीरो अपॉन में टू मीन्स जीरो, तो साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो यहाँ पर ये जीरो आ गया। अब इसका मतलब है कि ये जीरो आ गया तो ये पूरा टर्म जीरो हो गया, मीन्स आपका कॉस ए बचा। दिस इज फाइनल आंसर, ठीक, ऐसे करना है क्वेश्चन, ठीक है। ये आपका ये दो, ये आपका ये क्या बचा आपका एच जीरो अपॉन में टू, तो ये आपका जीरो अपॉन में टू साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू जीरो, जीरो का इसमें मल्टीप्लाई किया वन में, वन में इसका पूरा टोटल जीरो हो गया, कॉस ए माइनस जीरो मतलब कॉस ए, ठीक, ये आपका फाइनल आंसर आ गया कॉस ए। तो ये इस टाइप से क्वेश्चंस हैं, ठीक है।
हर बार वही काम करना है। आगे एक क्वेश्चन और देखिए ज़रा। तो ये बिल्कुल आपके हर टाइप के क्वेश्चंस मैंने करा दिए हैं, अब कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब देखिए एक क्वेश्चन ये और है, इसको भी देखें। और ये क्या है, फोर्थ क्वेश्चन, इसको भी देखो ज़रा। जैसे क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन लव मैं रेड से किए देता हूँ इसको। क्वेश्चन फोर का solution, limit x tends to pi by two और cos three x plus three cos x upon में pi by two minus x का क्यूब, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले तो वही इसको चेक करिए, ये चेक करने पर वो जीरो पॉइंट जीरो ये आप कर लेना, जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म ही बन रहा होगा, जीरो पॉइंट जीरो, ठीक। सबसे पहले डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन इसमें करना है, ठीक है। तो जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म ही आ रहा होगा, क्लियर। अब देखिए जरा, अब इसमें मैं क्या लिख सकता हूँ, limit x tends to pi by two और प्लस, ठीक है, और आपका ये <clears throat> cos three x plus three cos x upon pi by two minus x का ये क्यूब, ये आ गया। अब आगे इसको सॉल्व क्या करना है, प्लस वाले को कैसे सॉल्व करते हैं, इसको tends to h, h tends to zero, limit h tends to zero. इसको भी करने से पहले मैं थोड़ा इसमें इसको कुछ मुझे लग रहा है इसमें कुछ हो सकता है। कॉस थ्री एक्स की वैल्यू होती है, उसको पहले सॉल्व कर लो, ठीक है ना, तो और आसान हो जाएगा ये। तो limit x tends to pi by two और प्लस इसको ऐसे ही रहने दो, और कॉस थ्री एक्स को लिख सकता हूँ मैं four cos cube, four cos cube x minus three cos x, cos इसको, ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये जो है आपका कॉस, कॉस थ्री एक्स को मैं ये लिख सकता हूँ four cos cube x minus three cos x और प्लस थ्री कॉस एक्स दे ही रखा है यहाँ पर, प्लस थ्री और ये कॉस एक्स ये दे ही रखा है अपॉन में ये आपका pi by two minus x का होल क्यूब। अब देखिए इससे ये कैंसिल हो गया तो ये हल्का हो गया एक तरह से, ठीक है। अब इसको और सॉल्व इधर कर ही देते हैं, क्लियर हो गया। यहाँ से इसको उसके बाद आप उसको लगा दो फॉर्मूले को। देखो मैं इसको यहाँ मिटाई देता हूँ, इसको क्या हो जाएगा अब ये, अब इसमें वही काम करना है, कौन सा, इसको टेंस टू एच, तो लिमिट एच और टेंस टू ज़ीरो, और यहाँ क्या बचा आपका फोर और ये कॉस और ये क्यूब है, और इस x की जगह पर क्या रिप्लेस करना है मुझे, पाई बाई टू और प्लस का h अपॉन में ये पाई बाई टू और माइनस का पाई बाई टू और प्लस एच और इस टोटल का क्यूब, ये limit h tends to zero. देखिए ज़रा, तो फोर जो है बाहर आ जाएगा, फोर को आप बाहर निकालो, ये कांस्टेंट है, बाहर निकालिए तो देखो ये pi by two plus h second quadrant में और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है और कॉस का, कॉस का साइन हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, कॉस का क्या हो जाएगा साइन। तो देखो ये आपका एक तरह से माइनस और माइनस को बाहर निकाल दूंगा मैं, साइन क्यूब और एच ऐसा लिख सकते हैं, माइनस होगा, माइनस क्यों कि पावर जो है ऑड नंबर है तो वो माइनस बाहर निकलेगा, इवन होता तो प्लस हो जाता है यहाँ पर। इसी तरीके से यहाँ का काम कर, करें इसको पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू और माइनस एच और इसका पावर यहाँ पर ये, ये थ्री, तो देखो इससे ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ भी माइनस बाहर निकलेगा, तो ये क्या हो जाएगा फोर और limit h tends to zero और ये माइनस माइनस आपका ये माइनस का साइन थ्री एच अपॉन में माइनस का ये एच और ये क्यू, माइनस ये माइनस कैंसिल हो गया, फॉर्मूला बन गया। अब हम इसे आगे क्या लिख सकते हैं, आगे मैं इसे ये लिख सकता हूँ कि फोर तो है ही और limit h tends to zero और साइन एच अपॉन में एच की पावर क्यू बन गया formula. H tends to zero sine h upon में एच वन होता है, मीन्स आपका फोर और वन की पावर थ्री, मीन्स आपका Four into one four answer, ऐसे निकालना है, ठीक है। तो क्वेश्चंस कुछ इस टाइप से थे, ये सारे सभी क्वेश्चंस दे रखे हैं बड़े अच्छी तरीके से। तो हमने आज कौन सा लिमिट निकाला, trigonometric limits when x tends to non zero. तो इसको हमें जो लिमिट जो क्वेश्चन दे रखा होगा उसको राइट हैंड साइड में कन्वर्ट कर लो, right hand sorry right hand limit में कन्वर्ट कर लो उसको, या लेफ्ट हैंड लिमिट में कन्वर्ट कर लो, दोनों ही इक्वल रहते हैं, ठीक है ना। तो जो फंक्शन हमें दे रखा है उसको राइट हैंड लिमिट में कन्वर्ट करिए और फिर राइट हैंड लिमिट को हम कैसे सॉल्व करते थे उस तरीके से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर देना। और राइट हैंड लिमिट में कन्वर्ट करने से ये फ़ायदा होता है, या लेफ्ट हैंड लिमिट में कन्वर्ट कर लो उससे फ़ायदा क्या होगा कि आपका x tends to जो ए जो नॉन जीरो है, x tends to ए जो है वो आपका किस में कन्वर्ट हो जाता है, x tends to zero में कन्वर्ट हो जाता है वो, और फिर जीरो में कन्वर्ट हो जाता है तो ज़ीरो में जो स्टैंडर्ड फॉर्म वाले जो फॉर्मूले थे जो हम पहले कर चुके हैं वो सारे फॉर्मूले अप्लाई हो जाते हैं। उसके बाद क्वेश्चंस फिर पहली जो यूनिट है जो x tends to zero के लिए जो थी उस टाइप से पूरा क्वेश्चंस वो सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो ये सिस्टम था। तो देखो यहाँ क्या क्या, ये नॉन जीरो में देखो यहाँ x tends to ये पाई बाई टू दे रखा था नॉन जीरो, यहाँ भी पाई बाई टू दे रखा था, यहाँ x tends to A दे रखा था, यहाँ कोई कहीं भी जीरो कहीं भी लिमिट नहीं है, नॉन जीरो। यहाँ x, x tends to A, यहाँ x tends to pi by two, कहीं पाई होता है कहीं पाई बाई टू, ऐसा कुछ रहता है, ठीक है। तो इस टाइप से नॉन जीरो वाला सिस्टम केवल हमको जो फंक्शन दे रखा है उसको राइट हैंड लिमिट में कन्वर्ट करना है और उसको फिर राइट हैंड लिमिट को कैसे सॉल्व करते हैं ऐसे काम करना है, ठीक है। या लेफ्ट हैंड लिमिट में कन्वर्ट करना है और फिर लेफ्ट हैंड लिमिट को कैसे सॉल्व करते हैं वो सारा सिस्टम करना है, ठीक है। तो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए। Thank you.